हेलो स्वेट एडियर उसमें आप लोग का स्वागत है और आज इस वीडियो पे हम इंबॉक्सिंग करेंगे और बात करेंगे यहां पर दोनों की जो प्राइस रखी गई है वो थोड़ा सा ज्यादा है थोड़ा नहीं मेरे साब से ज्यादा ही ज्यादा है क्योंकि दोनों में जो आपको प्रोसेसर मिलता है वो अब यह जो कोड़कोर वाला प्रोसेसर है यह हमें एंट्री लेवल स्मार्टफोन में देखने को मिलते पाथ से चेल सार में सैमसंग इसको इस प्राइस में दी दिया है तो मुझे एक प्लकुल पसंद नहीं आती कि सैमसंग जो वह कॉमपेडिशन नहीं करता मार्केट में अगर सैमसंग मार्केट में कॉमपेडिशन करेगा तो सैमसंग ऐसे प्रोसेसर वाले फोन नहीं देगा बात करते हैं जो जे फूर प्लस से यहां पर स्नापवेगन 425 के साथ में इसमें फिंगर्पिंट स्कैनर भी नहीं वैसे तो फेस अनलोक ही मिल रहा है आपको 10,990 में से पहले यह वीडियो उन लोगों की मुझे एक बहुत ही बड़ा तमाचा है जो लोगों को लगता है कि टेक्टो रुहेस जो वह पेड वीडियो पनाता है जिहां सैमसंग के फोन मुझे कितने बार आए आपको बता होगा कितने बार सैमसंग ने मुझे रिव्यू चाहिए और में मैं मंदी को गिवडे दूगार म में मेरे डैटी को गवे दिट रहा वह होती है मैं एक तरीके शानदी सकता अलनौे मैं इपर पता रहा हूं जो आखो करके इन फोन के बारे में भी आप लोग को यहां पर बता देता हूँ अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लिजिए और साथ में यह बैल आइकन भी दबा दीजिए ताकि यहां पर आपने को 13 plus 5 का dual rear facing camera मिलता है और 8 Megapixel के आपको selfie मिलती है उसमें flash मिलता है snapdragon 425 वाला कोड को वाला प्रोसेसर है 4GB RAM 64GB storage 3300 image की बैटरी है fingerprint scanner और face unlock इसमें जो देखने को मिलता है रही बात यहां पर J4 की तो यहां पर आप देखेंगे इसके अंदर भी आपको 6 inch geek HD plus की infinity display मिलती है यहां पर single 13 का camera मिलता है rear के अंदर और और सिफ 5 Megapixel की selfie है वही same snapdragon 425 वाला प्रोसेसर है 2GB की RAM है 32GB की storage मिलती है 3200 image की वैटरी है और इसमें आपको सिफ बैग आपको यहां पर देखने को मिलता है phone का display दोनों का बहुत ही कमाल का है एक चीज़ में आपको clearly बोल देता हूं कि Samsung की phones के display मुझे अच्छे लगते है आप कुछ भी बोल दो यह चीज़ में डिनाई नहीं कर सकता हूं कि मुझे Samsung की phone के display यह वैसे यह दोनों phones की design बिल्ड वैसे काफी सब कुछ अच्छा है डिस्प्ले मुझे वैसे काफी सही लगा है तो यह आपको मिलता है J4 Plus और J6 Plus भी आपको वैसे मिलता है लेकिन box content में आपको दोनों में से किसी एक का दिखा देता हूं तो यहाँ पर देखेंगे आपको क्या कुछ मिल जाता है वो मैं आपको बता रहता हूं यह देखेंगे user manual और warranty cards वगर आपको मिलते हैं आपको यहाँ पे earphones भी प्रोवा आपको मिलता है दोनों के same box content है तो यहाँ पे सब को side में रखते हैं और फटापर से आते हैं दोनों phones की तरफ तो यहाँ पर देखेंगे आपको स्पीकर दोनों का आपको इस तरह की मिलता है लेकिन जो J6 Plus है उसमें राइट में आपको fingerprint scanner है तो आपको इस तरह की मिलेगा और इसमें आपको नीचे की तरफ power button इस तरफ मिलता है आप देखेंगे volume up and down की की भी सेम है आपको SIM tray अलग लग मिलते है दो क्यूंकि आपको यहाँ पर इसमें 0.0 तो अच्छा है किया Samsung आपको Android 8.1.0 दिया है और इसके अंदर में तरफ फिंगर्पिंट भी टेस्ट कर लेते हैं कि इतना अच्छा परफॉर्म करता है तो यहाँ पर मैंने जो फिंगर्पिंट इसमें वो सेट कर दिया हूँ और आपको यहाँ पर ओपन करके बता रहे और इसमें आपको से face unlock मिलता है तो इसका आपको से face unlock है आप जो इस अबाल के सकते रियर में आप देखेंगे fingerprint scanner नहीं और राइट में भी कहीं पी आपको देखने को नहीं मिलता है वैसे मुझे यहाँ पर एक बात समद नहीं आ रही कि Samsung ने भी recently A7 launch किया था triple camera के साथ में उसमें भी राइट में आपको fingerprint scanner है उसके अंदर आपको Exynos का 7885 हो 25 ज़ए नीचे Samsung नहीं दी दिया तो एक जगा पर Samsung इतना अच्छा काम करता है और एक जगा पर Samsung budget में मुझे पता ने इसा क्यों करता है तो यहाँ पर वैसे आपको उसमें और कुछ खास बताने के लिए है नहीं तो मैं आप लोग को यहाँ पर सीज़े सीदे बता रहे तो इन फोन्स की camera की बारे में performance तो obviously मैं आपको ज़्यादा खास बता नहीं सकता हो तो यहाँ पर इसमें आपको dual camera मिलता है J6 Plus में तो आपको यहाँ पर कुछ camera samples J6 Plus की मैं आपको screen पर दिखा रहा हूँ तो यहाँ पर भी आप लोग को rear के अंदर आपको 13MP का single camera है तो आपको कुछ इस तरीकी की इसमें भी जो वो clarity देखने को मिल जाती है और दोनों की selfie की बात करता हूँ तो J6 Plus में आपको 8 का है और J4 Plus में आपको 5 का है तो आप देखेंगे आपकी clarity आपके सामने कुछ इस तरीक Samsung की build quality, Samsung की phones की camera यह सब कुछ अच्छे होते है no doubt और यह हम सभी लोगों को बता है इसमें हम deny नहीं कर सकते है बस यहाँ पर Samsung की phones के जो प्रोसेसर होता है वो इतना weak होता है budget में अब Samsung इसको अच्छी से improve कर दे और competition का तो अपनी दिमाग में डाल दे तो Samsung अच्छे phones यहाँ पर ला सकता है जैसी कि उन्होंने A7 के साथ में किया है तो अगर आप कोई वीडियो पसंद है तो अब ज़रू से इस वीडियो को लाइक करिए मैं फ्यूचर में आप लोगों के लिए ऐसी unboxing reviews लाता रहूँगा और आप लोगों को ऐसी update करता रहूँगा मिलते हैं आप से क इप समाले